बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम students, I am Zainab Fatima, your science teacher. मुझे उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। हम पढ़ रहे थे यूनिट नंबर 11 जो कि है ट्रांसपोर्ट इन ह्यूमंस के बारे में। अब हम पढ़ने जा रहे हैं उसका लास्ट पार्ट और इसके साथ ही हमारा चैप्टर भी आज ख़त्म होने वाला है। तो आइए शुरू करते हैं। ट्रांसपोर्ट इन ह्यूमंस। हमने Circulatory system में ये पढ़ा था कि हमारा Heart पंप करता है Blood को पूरी बॉडी में, और इससे पिछले लेक्चर में हमने ये पढ़ा था कि ये Blood कितना इम्पोर्टेंट है हमारे हर सेल तक पहुंचना। वो इसलिए क्योंकि हमारे हर सेल ने कार्बन डाइऑक्साइड Blood को देनी होती है और Blood से ऑक्सीजन लेना होता है। अब हमारा Heart तो पंपिंग मशीन है जिसने पूरी बॉडी को Blood पहुंचाना है, मगर हमारे Heart को भी Blood की ज़रूरत है। इसका मतलब कि जब वो पंप करके पूरी बॉडी तक ऑक्सीजनेटेड Blood पहुंचाता है तो वो अपने आप को भी ये ऑक्सीजनेटेड Blood फराहम करता है। अब देखते हैं वो कैसे। Every organ needs a proper blood supply, and in case of heart, the circulation occurs through number A, the coronary artery. पहला वेसल है coronary artery. It supplies oxygenated blood to the heart tissues. Coronary artery वो वेसल है जो कि Heart तक ऑक्सीजनेटेड Blood लेकर आएगा। अब आपने कंफ्यूज नहीं होना क्योंकि हमने आर्टरी और वेन पढ़ते हुए ये कॉन्सेप्ट क्लियर किया था कि आर्टरी Heart में से Blood बाहर लेकर जाएगा और when Blood Heart की तरफ लेकर आएगा। मगर यहाँ पर कोरोनरी आर्टरी और कोरोनरी वेन बिल्कुल ऑपोजिट काम कर रही हैं, क्योंकि ये बिल्कुल बाकी बॉडी की तरह किसी भी ऑर्गन को, जो यहाँ पर Heart है, एक ऑर्गन को Blood सप्लाई कर रही हैं। तो number one, the coronary artery, ये ऑक्सीजनेटेड Blood Heart को देगा और the coronary vein, it takes away the deoxygenated blood from the heart. Coronary vein deoxygenated blood, या हम कह सकते हैं the carbon dioxide Blood जो है उसको लेकर वापस Heart की तरफ जाता है और फिर Heart उसको लंग्स की तरफ भेजेगा और लंग्स से वो वापस प्योरीफाई होके Heart के पास आएगा। Circulatory system बिल्कुल उसी तरह चल रहा है, सिर्फ यहाँ पर दो और Vessels का introduction है जो कि हमारे Heart को Blood दे रही हैं, क्योंकि हमारे Heart के मसल्स भी कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस करेंगे और उनको भी ऑक्सीजन की ज़रूरत है। अपार्ट फ्रॉम इट्स फंक्शन जो कि है पंप करना और पूरी बॉडी तक Blood देना, Heart को खुद भी ज़रूरत है इस Blood की। अब अगर इस इन दोनों वेन्स में या फिर इस Blood सप्लाई में किसी किस्म की ब्लॉकेज आ जाए तब हमें होती है Heart Disease. अब हम देखते हैं वो कौन सी Heart Disease है जो इनके ब्लॉक होने से हमें होती है और क्यों ब्लॉक होती हैं Vessels, वो भी हम पढ़ेंगे नेक्स्ट बोर्ड पर।
Heart disease occurs when blood supply to the heart is blocked. जब Blood सप्लाई Heart की ब्लॉक हो जाती है तब हमें हो रही है Heart Disease. अब ब्लॉकेज क्यों होती है? Blockage occurs due to a high percentage of cholesterol. अब यहाँ पर एक और वर्ड है जो आप लोग सीखने वाले हैं, वो है कोलेस्ट्रॉल। कोलेस्ट्रॉल होता है हमारी बॉडी का फैट कंटेंट, मतलब हमारी बॉडी में तीन मेजर न्यूट्रिएंट्स हैं, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट। अब इन सब की क्वांटिटी हमारे Blood में एक फिक्स्ड है। कोलेस्ट्रॉल की क्वांटिटी भी हमारे Blood में फिक्स्ड है, मतलब फैट कंटेंट हमारे Blood में ऑलरेडी मौजूद है। हाई परसेंटेज का क्या मतलब है? जो हमारी ऑलरेडी कंपोजिशन है Blood की, अगर उससे ज्यादा फैट कंटेंट हो जाए तो उसको कहते हैं हाई परसेंटेज। सबसे पहले हम डेफिनेशन देखते हैं कोलेस्ट्रॉल की। Cholesterol is a waxy fat like substance that is found in all human body cells. अब कोलेस्ट्रॉल ऐसा फैट है, ऐसा लिपिड या फिर वैक्स जैसा सब्सटेंस है जो हमारी बॉडी के हर सेल में मौजूद है। हाई परसेंटेज का क्या मतलब है वो भी देख लेते हैं। Our body makes all the cholesterol it needs and the excess is made by diet. हमारी बॉडी कोलेस्ट्रॉल खुद बनाती है और जब वो खुद बनाती है तो वो दो तरह के होते हैं, एक होता है the good cholesterol और दूसरा है the bad cholesterol. जो गुड कोलेस्ट्रॉल है वो हमारी बॉडी में बहुत इंपॉर्टेंट है बहुत सारे फंक्शंस के लिए। हम डिटेल में नहीं जाएंगे, मगर आपको ये पता होना चाहिए कि जो बैड कोलेस्ट्रॉल है वो हमारी बॉडी को सिर्फ नुकसान पहुंचाता है। अब जो वाला, जो कोलेस्ट्रॉल हमारी बॉडी खुद ओरिजिनली नेचुरली बना रही है वो है गुड कोलेस्ट्रॉल। और बैड कोलेस्ट्रॉल कैसे बनेगा? वो ऐसे बनेगा कि जब हम डाइट खाते हैं बुरी, for example high fat diet या फिर एनिमल सोर्सेज से मीट और मटन, बीफ, चिकन जैसी चीज़ें, मसाले ज़्यादा खाते हैं और फिर खाकर हम वॉक नहीं करते, मतलब एक्सरसाइज नहीं करते, लेजी लाइफस्टाइल की वजह से हमारा बैड कोलेस्ट्रॉल बॉडी में बन जाता है। ये बैड कोलेस्ट्रॉल जो है ब्लॉकेज कॉज करता है हमारी Blood सप्लाई में, that is towards the heart. और वो कौन सा वेसल था जो हमारे Heart को Blood प्रोवाइड कर रहा था? बिल्कुल स्टूडेंट्स, वो था कोरोनरी आर्टरी। तो कोरोनरी आर्टरी ब्लॉक हो जाती है बैड कोलेस्ट्रॉल की वजह से। अब दो तरीके हैं इस कोलेस्ट्रॉल की एक्यूमुलेशन के, वो हम पढ़ेंगे अपने नेक्स्ट बोर्ड पर। यहाँ पर मैंने डिफरेंशिएट किया बिटवीन Angina and Thrombosis. ये दो डिफरेंट कंडीशंस हैं ब्लॉकेज की। सबसे पहली कंडीशन है Angina.
When cholesterol accumulates in the inner walls of coronary artery, then angina occurs. इसका मतलब ये है कि कोलेस्ट्रॉल जो मैंने बताया हमारी बॉडी, हमारी Blood में मौजूद फैट कंटेंट है। ये फैट कंटेंट जब ज़्यादा हो जाएगा तो हमारी आर्टरी मतलब कोरोनरी आर्टरी जो कि Heart को Blood पहुंचा रही थी उसकी इनर वॉल्स पर जाकर एक्यूमुलेट कर जाएगा, मतलब डिपॉजिट हो जाएगा उसकी इनर वॉल्स पर। अब उसकी वजह से क्या होगा? It makes the path of blood flow narrow. अगर एक पाइप की इनर वॉल्स पर हम कोई चीज जमा दें वो तो उसकी विड्थ हो जाएगी कम, मतलब उसका Blood फ्लो करने का पाथ भी हो गया नैरो। अब यहाँ पर भी क्योंकि कोलेस्ट्रॉल एक्यूमुलेट हो रहा है इनर वॉल्स पर, इसका मतलब जो अंदर का सरकमफेरेंस था, विड्थ थी, वो कम हो गई है। पहले इतनी थी, एक्यूमुलेशन की वजह से कम हो गई है, इसका मतलब कम Blood सप्लाई होगा हमारे Heart को। उससे क्या फर्क पड़ेगा? The instant supply of oxygen do not take place. अब आहिस्ता आहिस्ता तो Blood पहुंच रहा है, अगर हम बैठे रहेंगे मतलब रेस्ट पे रहेंगे तो हमें आराम से Blood पहुंचता रहेगा और Blood के थ्रू ऑक्सीजन भी हमारे Heart को मिलता रहेगा। मगर अगर हम किसी किस्म की एक्सरसाइज करेंगे और हमारे Heart को इंस्टेंट ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि जब भी हम कोई फिजिकल एक्टिविटी करते हैं हमारे बॉडी के सेल्स बहुत ज़्यादा एक्सेस में कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस करते हैं और इस प्रोडक्शन के साथ ही उनको ऑक्सीजन भी इतनी ही ज़्यादा क्वांटिटी में चाहिए होता है। अब हमारे Heart मसल्स एक्सरसाइज के वक्त बहुत तेज़ी से बीट कर रहे होते हैं और बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट होती है। इस टाइम पर जब हमारी वेसल नैरो हो चुकी है और बहुत कम Blood फ्लो हो रहा है उसके बीच में से, तो हमारे Heart को इंस्टेंट मतलब फौरन से ऑक्सीजन नहीं मिलेगा। Fourth point is that a cramp like pain spreads across the chest. इसका मतलब ये है कि जब हमारे Heart के मसल्स को या फिर सेल्स को फौरन ऑक्सीजन नहीं पहुंचेगा तो हमारे चेस्ट में एक बहुत बुरी तरह की पेन होगी। यहाँ लिखा है a cramp like pain. Cramp क्या होता है? अगर आप बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज करें या फिर कोई गलत पोजीशन से वेट उठा लें तो आपका कोई ना कोई मसल पुल हो जाता है या फिर आपको क्रैम्प्स पड़ जाते हैं जिसको हम उर्दू में खलियां कहते हैं। अब वो क्या होता है, जब चेस्ट में इस तरह के क्रैम्प्स पड़ने लग जाएं तो ऐसी कंडीशन को हम कहते हैं Angina. तो जो पहली कंडीशन थी ब्लॉकेज की वो थी Angina, जिसमें एक्चुअली कोलेस्ट्रॉल जो है हमारे Vessels की अंदर वाली वॉल्स पर एक्यूमुलेट या डिपॉजिट हो रहा है। डिपॉजिट होने की वजह से हमारे Blood सप्लाई कम हो गई है क्योंकि वेसल नैरो हो गई है और हमारे Heart के मसल्स तक ऑक्सीजन नहीं पहुंच रहा।
इसकी वजह से हमारी चेस्ट में बहुत ज़्यादा पेन होगी और ये कुछ देर तक रहती है और फिर ख़त्म हो जाती है। But this is quite risky, अगर हम इसको टाइम पर ना चेक करवाएं तो it can lead to heart attack या फिर Heart फेलियर। अब देखते हैं दूसरी ब्लॉकेज की क्या कंडीशन है। Thrombosis. When cholesterol causes formation of clot in the coronary artery. पहले जब कोलेस्ट्रॉल एक्यूमुलेट कर रहा था तो वो सिर्फ इनर वॉल्स पर था। अब जब कोलेस्ट्रॉल एक्यूमुलेट करेगा तो वो एक क्लॉट बना लेगा। क्लॉट वैसा ही है जैसा अगर आपको कट लग जाए तो Blood क्लॉट बन जाता है। बिल्कुल उसी तरह जब हमारे Blood में फैट का कंटेंट ज़्यादा होगा तो फैट का एक छोटा सा मैस मतलब क्लॉट बन जाएगा जो कि हमारी इस कोरोनरी आर्टरी में जाकर स्टक हो जाएगा। अब इसके स्टक होने से क्या होगा? It completely cuts off the blood supply. पहली कंडीशन में तो हमारे सिर्फ Blood सप्लाई कम हो रही थी, मगर इस कंडीशन में totally blood supply cut off हो जाएगी, हमारे Heart तक Blood नहीं पहुंचेगा। The heart stops the process of pumping. जब Heart के पास Blood नहीं पहुंच रहा तो Heart अपना काम नहीं करेगा। Heart का काम क्या था? एग्जैक्टली, Heart का काम था पंप करना Blood को टू the whole body. अब जब हमारा Blood Heart तक नहीं पहुंच रहा तो Heart को एनर्जी और ऑक्सीजन ही नहीं मिल रहा काम करने के लिए, इसलिए Heart पंप करना मतलब बीट करना बंद हो जाएगा। Leads to an episode of heart attack. जब Heart बीट करना बंद कर जाएगा तो इस कंडीशन को हम कहेंगे an episode of heart attack. इसको एपिसोड इसलिए कह रहे हैं क्योंकि अगर इसी वक्त हम कोई ऐसी मेडिसिन दे दें जिसकी वजह से Blood फौरन थिन हो जाए तो हो सकता है हमारा क्लॉट डिसॉल्व हो जाए, बल्कि ऐसा होता भी है बहुत कंडीशंस में सर्वाइवल हो जाता है पेशेंट का, क्योंकि हम, हम उसको Blood थिन करने वाली कोई मेडिसिन दे देते हैं, क्लॉट फौरन से डिसॉल्व कर जाता है। जब क्लॉट डिसॉल्व होगा तो Blood सप्लाई जल्दी से Heart तक पहुंच जाएगी। अगर उसको टाइम पर ये दवाई नहीं मिलती और ब्लॉक रहता है हमारा blood supply towards the heart, then it can lead to heart failure and ultimately death. इसका मतलब ये दो कंडीशंस हैं जो बहुत खतरनाक हैं फैट अक्यूमुलेशन की, इसलिए हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि हम हेल्दी फैट सोर्सेज लें अपनी डाइट में और साथ ही साथ एक्सरसाइज बिल्कुल मत छोड़ें ताकि हमारी बॉडी का कोलेस्ट्रॉल लेवल ज़्यादा ना हो। इसी के साथ हम देखते हैं एक और दफ़ा डायग्राम के थ्रू इन दोनों में डिफरेंस, और फिर हम इस लेक्चर को एंड करेंगे विद अनदर इंटरेस्टिंग पॉइंट। अब आपके सामने दो डायग्राम्स हैं A and B. Number one is angina, जो कि दिखा रहा है फैट एक्यूमुलेशन, जो कि मैंने रेड मार्कर से हाईलाइट की हुई है।
Fat accumulation inner walls पे हो रही है, जिसकी वजह से हमारा जो Blood वेसल की विड्थ थी पहले ज़्यादा थी और अब सिर्फ इतनी रह गई है। इसको कहते हैं Angina, जो मैंने आपको बताया कि fat accumulation on the inner wall of coronary artery. इसका नुकसान ये था कि हमारे Heart तक Blood कम पहुंच रहा था और एक स्टेबिंग पेन हो रही थी in our chest. Second condition थी Thrombosis की। फैट एक्यूमुलेशन वॉल्स पे नहीं है बल्कि प्रॉपर एक क्लॉट मतलब मैस फॉर्म हो गया है, जिसकी वजह से Blood सप्लाई यहाँ से आते हुए कंप्लीटली रुक गई है और हमारे Heart तक नहीं पहुंच रही। इसको कहते हैं clot formation. This mass of fat is called a clot. इस क्लॉट फॉर्मेशन का ये नुकसान होता है कि Heart तक Blood नहीं पहुंचता और Heart attack कॉज हो जाता है। अब हमने दोनों कंडीशंस पढ़ ली, Angina and Thrombosis. ये थी हमारी Heart Disease का टॉपिक। उम्मीद है आपको बहुत अच्छी तरह समझ आ गया होगा। अब मैं आपको बताती हूँ एक interesting point. So do you know that a human heart beats 70 times a minute? 70 times हमारा Heart बीट करता है। आपको याद होगा मैंने Heart बीट बताई थी किस तरह प्रोड्यूस होती है। जब दोनों ऊपर वाले एट्रियम्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तब हमारी पहली आवाज Heart बीट की एस वन साउंड प्रोड्यूस होती है। जब Blood वेंट्रिकल्स में चला जाता है तो अब बारी होती है वेंट्रिकल्स के कॉन्ट्रैक्ट होने की। जब दोनों वेंट्रिकल्स इकट्ठे कॉन्ट्रैक्ट होते हैं और Blood पंप होता है Heart से बाहर तो इसको कहते हैं S two, the second sound of heart beat. तो Heart बीट एक साउंड पूरी S one plus S two हमारी एक मिनट में 70 टाइम्स होती है। 70 टाइम्स तब होगी अगर हम रेस्ट पर हैं, मतलब या लेटे हुए हैं या बैठे हुए हैं विद नो फिजिकल एक्टिविटी। अगर हम किसी एक्सरसाइज में इन्वॉल्व हो जाएं या कोई काम कर रहे हों, then 100 times a minute our heart will beat. और इसके अलावा भी एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि अगर कोई आप एथलीट की Heart बीट मेजर करें तो आप देखेंगे कि 200 टाइम्स अ मिनट भी उनका Heart बीट कर रहा होता है। इसका मतलब ये है कि जितनी ज़्यादा हम एक्सरसाइज करेंगे उतनी तेज़ी से हमारा Heart बीट करेगा। उसकी वजह ये होती है जो मैंने अभी पहले बताई कि जब हम कोई एक्सरसाइज करते हैं हमारे बॉडी के सेल्स कार्बन डाइऑक्साइड बहुत एक्सेस में प्रोड्यूस कर रहे होते हैं और उनको ऑक्सीजन भी इतनी ही एक्सेस में चाहिए होती है। अब Heart के ऊपर प्रेशर है कि उसने जल्दी से ऑक्सीजन हमारी पूरी बॉडी तक पहुंचाना है, इसलिए वो तेज़ तेज़ बीट करता है ताकि जल्दी से ऑक्सीजन हमारे हर बॉडी सेल तक पहुंच सके। तो उम्मीद है कि आपको ये पॉइंट याद रहेगा। इसके साथ ही यूनिट नंबर 11 ट्रांसपोर्ट इन ह्यूमंस खत्म होता है। नेक्स्ट लेक्चर में आपने तमाम लेक्चर्स रिवाइज करके आने हैं क्योंकि हम करेंगे टेक्स्ट बुक की एक्सरसाइज। आज के लिए इतना ही। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज।